Hi guys, welcome back to another brand new video. और गाइज आज जो हम बात करने वाले हैं redmi note 9 के बारे में। जी हाँ गाइज, यहाँ पर जो है दो तीन दिन पहले ही यहाँ पर एक इस फ़ोन के लिए जो अपडेट रोल आउट हुआ था, जो कि MIUI 12.0.7.0 का अपडेट देखने को मिल जाता। तो गाइज ये जो काफ़ी डिवाइसेस के अंदर जो अपडेट अभी तक मिला भी नहीं है, तो उनको भी मैं बता देता हूँ कि आप जो किस तरीके से करना है। लेकिन गाइज आप लोगों ने मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी जो कि दो तीन दिन पहले मैंने बनाई थी, उसमें मैंने दिखाया था कि किस तरीके से आप जो अपडेट कर सकते हैं। सो गाइज मैं आप भी आज की इस वीडियो के अंदर भी आप लोगों को बता देता हूँ कि किस तरीके से अपडेट करना है, और उसके बाद जो बताऊँगा कि इसमें जो है तीन फीचर मतलब यहाँ से जो है हटा दिए गए हैं, दो तीन फीचर, तो उसके बारे में भी बताऊँगा कि ये जो फीचर कौन से थे और मैंने जो कैसे उसे ट्राई किया इसे इस्तेमाल करने का, या फिर मेरे साथ क्या सीन हुआ, ये सभी जो बातें आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। फिलहाल गाइज ये देख सकते हैं मेरा जो है डिवाइस जो अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है, जो कि 12.0.7.0 के अंदर। और गाइज अगर आप जो है MIUI 12.0.6.0 के अंदर है तो आप जो है OTA file download कर सकते हैं। इसकी लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आप जो इसके पिछले वर्जन पे है, कोई भी वर्जन पे हो आप पुराने, तो आप जो फुल रोम डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि फुल रोम की साइज जो गाइज जीबी के अंदर होगी, तो आप जो उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके बाद जो आपको MIUI 12 के लोगों पर जो है आपको सात आठ बार जो है टैप करना है। जैसे आप टैप करते हो यहाँ पर जो additional features update are on ऐसा लिख के आ जाएगा। देन आपको ऊपर जो थ्री डॉट्स पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर चूज़ अपडेट पैकेज के अंदर जाकर आपको सिंपली जो आप लोगों ने फाइल डाउनलोड की है उसे सिलेक्ट कर देना है और ओके बटन प्रेस कर देना है। सिर्फ इतना ही करना है। इससे पहले मैं आपको बता दूं, ये सब स्टेप करते वक्त आपकी डिवाइस की बैटरी जो कम से कम जो फिफ्टी परसेंट हो, क्योंकि यार यहाँ पर जो काफ़ी समय लगता है, दस बारह मिनट लग जाते हैं, तो आपकी जो है बैटरी जो फिफ्टी परसेंट होगी तो काफ़ी अच्छा होगा। और यहाँ पर जो आपको इंटरनेट से भी कनेक्टेड होना होना पड़ेगा, उसके बाद ये स्टेप आप करोगे तो आपका जो सक्सेसफुली यह जो अपडेट हो जाएगा। तो गाइज मैंने जो ऑलरेडी किया है तो मैं आपको करके नहीं दिखाऊंगा। सो गाइज अब बात करते हैं कि इस अपडेट में क्या आपको गड़बड़ लगी है, मतलब इसके अंदर जो क्या फीचर जो मिस हुए हैं। जी हाँ गाइज, यहाँ पर जो काफ़ी लोगों ने सुना भी होगा, अगर आप जो है टेक की वीडियो वगैरह देखते हो अपडेट के रिलेटेड, तो आप लोगों को पता ही होगा कि यहाँ पर जो कुछ फीचर जो रिमूव किए हैं। जैसे कि गाइज यहाँ पर देख सकते हैं मेरे फ़ोन में कंट्रोल सेंटर तो मैं यूज़ कर पा रहा हूँ, लेकिन गाइज इससे पहले अगर आपने जो ओल्ड हमारा नोटिफिकेशन पैनल यूज़ करते हो तो अब जो है आप इस वाले कंट्रोल सेंटर को यूज़ नहीं कर पाओगे। जी हाँ गाइज, आपको मैं दिखा देता हूँ सेटिंग के अंदर जाकर, तो देख सकते हैं मैं सेटिंग के अंदर जाता हूँ। देन सेटिंग के अंदर जाने के बाद यहाँ पर जो डिस्प्ले के अंदर जाता हूँ, तो डिस्प्ले के अंदर जाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं control center and notification share का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको आ जाने के बाद यहाँ पर जो कोई भी जो है आपको यहाँ पर जो यूज़ न्यू कंट्रोल सेंटर का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता और ना ही आपको यहाँ पर जो पुराना कंट्रोल मतलब पुराना नोटिफिकेशन सेंटर जो आप यूज़ करते थे उसे जो आपको यहाँ पर सेट करने का ऑप्शन है। तो आप लोगों ने जो भी पहले से अप्लाई करके रखा था इस अपडेट करने से पहले, तो वही यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट बन के रह जाता है और यहाँ पर ऑप्शन भी आप लोगों को शो नहीं करता। मैंने गाइज लिटरली यहाँ पर जो सभी स्टेप फॉलो किए, एक्टिविटी लॉन्चर से भी ट्राई किया, लेकिन एक्टिविटी लॉन्चर से भी यहाँ पर कोई भी वर्क नहीं किया ट्रिक। तो ये जो है यहाँ पर जो केस क्यों किया है Xiaomi ने, अब मुझे भी पता नहीं है। खैर गाइज यहाँ पर दूसरी भी आप लोगों को एक बात बता देता हूँ, जैसे डिस्प्ले के अंदर ही जाने के बाद यहाँ पर फुल स्क्रीन डिस्प्ले का ऑप्शन होता है, वहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक बार आ जाता था, जैसे ही आप इसे जो है इनेबल या डिसेबल कर देते तो यहाँ पर एक आपको जो गेस्चर बार देखने को मिल जाता था, जो कि मोस्टली एंड्रॉयड टेन के जो भी डिवाइस है उसके ऊपर जो है बहुत ही अच्छे से यहाँ पर जो वर्क करता था, उसके गेस्चर वगैरह जो है वर्क करते थे। तो ये जो यहाँ पर जो हटा दिया गया है, ऐसा क्यों किया ये भी मुझे पता नहीं है गाइस, लेकिन यहाँ पर जो इस फीचर्स को भी यहाँ पर जो हटा दिया गया है। तो देख सकते हैं यहाँ से इसे भी आप जो अब इनेबल डिसेबल नहीं कर सकते। तो आपने पहले से इसे इनेबल किया है तो शायद से आपके फ़ोन के अंदर जो यहाँ पर शो करता होगा, लेकिन फ़िलहाल अभी जो है यहाँ पर कोई भी वर्क नहीं कर रहा है, शो नहीं कर रहा है। और गाइस दूसरी बात कि आप जैसे ही यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पूरा आप जो है रिसेंट पैनल के अंदर आते हो तो यहाँ पर जितने भी यहाँ पर लेआउट आते थे सभी जो यहाँ पर ऑप्शन आते थे यहाँ से गायब हो चुके हैं, जैसे कि स्प्लिट स्क्रीन वगैरह जो भी आपको यहाँ पर जो ऑप्शन देखने को मिलते थे वो जो यहाँ पर से हटा दिए गए हैं। देख सकते हैं पूरा जो क्लीन यहाँ पर जो है देखने को मिल जाता है। और गाइज यहाँ पर जो अगर आपको कोई भी व्हाट्सअप के ऊपर आप लोगों ने सेट करके रखा है, जैसे आप व्हाट्सअप को कोई भी नोटिफिकेशन आता है, जैसे आप उसे नीचे पिल कर देते हो तो यहाँ पर जो वर्क तो करता है, लेकिन यहाँ से जो है गायब हो चुका है ऑप्शन। तो ये सब जो है यहाँ पर छोटी मोटी जो है यहाँ पर कुछ ऑप्शन जो है इनेबल पहले से थे उसे जो इस अपडेट के बाद से डिसेबल कर दिया गया है। अब ऐसा क्यों किया है खैर Xiaomi ही जाने, लेकिन यहाँ पर जो अपडेट के अंदर जो है इस अपडेट के अंदर जैसे आप करते हो तो आपको इन तीन दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, यानी कि ये तीन फीचर जो यहाँ से डिसेबल कर दिए गए हैं। और भी गाइस इसके अंदर चार्जिंग स्पीड वगैरह कैसा देखने को मिलता है अभी तक मैंने जो टेस्ट नहीं किया, अगर आप बोलोगे तो मैं जो उसके ऊपर भी वीडियो लेकर आ जाऊँगा। फिलहाल इसका परफॉर्मेंस जो है यहाँ पर ठीक ठाक देखने को मिल जाता है, ऐसा कुछ भी मतलब ख़राब नहीं हुआ है अपडेट के बाद से, जो कि यार ठीक ठाक है। तो आप जो है इसे अपडेट को करना चाहते हो तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको ये तीन जो है ऑप्शन डिसेबल हो जाएगी, इस चीज़ का आप जो ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद जो है आप इस अपडेट को कर सकते हैं। लेकिन गाइज मैं जो इससे पहले आप लोगों को एक चीज़ बता दूँ, जैसे गाइज मैंने जो है ये अपडेट की वीडियो कल डाली थी, परसों डाली थी, तो उसके बाद जो मुझे Instagram पर एक बंदे का मैसेज आया और वहाँ पर उसने जो एक वीडियो मुझे जो फुटेज भेजा है, जो कि मैं जो उस वीडियो को अभी आपको यहाँ पर जो है फुटेज के प्ले करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इस बंदे के फ़ोन के अंदर जो है आपको जो सब कुछ जो वर्किंग करता हुआ देखने को मिल जाता है। और उसने जो यहाँ पर सेटिंग के अंदर जाकर भी आप लोगों को मतलब मुझे जो यहाँ पर शो किया था कि मैं जो इस वर्जन पे हूँ फिलहाल, लेकिन यहाँ पर इस फ़ोन के अंदर जो कैसे ये इनेबल हुआ मुझे भी पता नहीं। तो गाइस आप जो ज़रूर से इस अपडेट नहीं किया तो अपडेट करने के बाद जो है आप इस अपडेट करने के बाद जो चेक कर सकते हैं कि आपके फ़ोन में ये फीचर वर्क कर रहे हैं या फिर नहीं। मुझे भी समझ नहीं आ रहा है कि इस बंदे के फ़ोन में ऐसा क्यों आ रहा है या फिर इसने कुछ ट्रिक इस्तेमाल करके यहाँ पर जो इस ऑप्शन को इनेबल किया है। अब खैर वही जानता होगा, लेकिन उसने जो मुझे सिर्फ इतना बताया है कि मैंने अपडेट करने के बावजूद भी मेरा यहाँ पर जो ऑप्शन शो कर रहा है। सो गाइस यही सिर्फ मैं आप लोगों को बताना चाहता था। सो I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। पसंद आती है तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक करके जाएगा। चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care, till then and bye bye.
I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention.